Hello friends, आज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लाया हूँ कि आप लोग अपना बैट स्विंग और बैट स्पीड कैसे तेज़ कर सकते हो। अगर आपका बैट स्विंग और बैट स्पीड तेज़ होगा तो आपको लंबे लंबे हिट भी मार पाओगे और बॉल को पावर से भी हिट कर सकते हो। ये अगर आप टेनिस cricket खेलते हो तो आपको बहुत ही काम आएगी ये ड्रिल। अगर आप ये ड्रिल करोगे तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट कहता हूँ आपका जो बैट स्विंग है और बैट स्पीड है दोनों तेज़ हो जाएगी। अगर बैट स्विंग और बैट स्पीड तेज़ होगी तभी आप लंबे लंबे हिट मार पाओगे। अब बैट स्विंग और बैट स्पीड में दोनों में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस होता है। बैट स्विंग होता है जब आप शॉट खेलते हो तो जो आपका जो बैट है वो पूरा स्विंग होता है, उसे कहते हैं बैट स्विंग। और बैट स्पीड होती है कि आप अपने जो बैट की स्पीड है वो कितनी तेज़ ला रहे हो। जैसे अगर मैं ऐसे धीरे से ला रहा हूँ तो ये बैट स्पीड हो गई, ये मैं तेज़ लाया तो ये होती है बैट स्पीड। तो आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि बैट स्विंग और बैट स्पीड दोनों अलग होती है। बैट स्विंग में आपका पूरा बैट आना चाहिए और बैट स्पीड में बैट तेज़ आना चाहिए। और आपको क्या चीज़ ध्यान रखनी है, जब भी आपको बॉल को पावर से हिट करना है, आपको बैट स्विंग तेज़ लाना है, तो आपका बॉटम हैंड का रोल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपको अपने बॉटम हैंड से बैट को ज़ोर से ऊपर से नीचे की साइड लाना है। अगर आप अपने बॉटम हैंड को हल्का पकड़ लोगे और टॉप हैंड टाइट पकड़ोगे तो आप देख सकते हो बैट इतनी तेज़ नीचे नहीं आएगा, हाथ में घूम भी जाएगा। पर अगर मैं बॉटम हैंड को भी टाइट पकड़ लूँ तो मैं अपने बैट को तेज़ से ला सकता हूँ। इसमें मैं आपको दो ड्रिल बताऊंगा, अगर आप वो दोनों ड्रिल करोगे तो बैट स्विंग के साथ आपकी बैट स्पीड भी बहुत अच्छी हो जाएगी। पहले ड्रिल में क्या करना है, आपको ऐसे दो बैट ले लेने हैं और बस अपने बैट को ऐसे स्विंग करना है। आपने देखा होगा महेंद्र सिंह धोनी ये ड्रिल बहुत करते हैं, लास्ट के ओवर में ये ड्रिल बहुत काम आती है। इसमें क्या है, जब आप बैट को दो बैट को ऐसे घुमाओगे, एक तो जो बैट है वो आपको हल्का फील होगा, जिसकी वजह से आपकी स्विंग और स्पीड दोनों बढ़ जाएगी। दूसरी ड्रिल में आपको क्या करना है, आपको थ्रो डाउन्स खेलना है और बॉल को ज़ोर से हिट करने की कोशिश करनी है। जितनी ज़ोर से आप बॉल को हिट करोगे, आपके जो फोर आर्म्स में आर्म्स हैं उसमें भी ताकत आएगी और आपको बैट घुमाने की आदत हो जाएगी और आपकी जो बैट स्विंग है और बैट स्पीड है वो बहुत ही अच्छी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। सेम अकाउंट है, Shubham Cricket Academy.